Hello everyone, welcome and welcome back to my channel BS Master 4 अपा व्याकरण दिगल कर रहे हैं व्याकरण दे विच गुर्बानी व्याकरण वाला टॉपिक थोड़े है टाफ है इस करके आज इसनों बढ़ांगे अपा तब के पहला वीडियो नूँ शेर कर दो कि उसीच जडियां अपने ऑंकड से आरी वगयरा चीजाने मात्रा वाने फालतू लगिया हुई आने 21 शवदे विच दो तिन शवदा दे नौँ नेडे ही ड़ा है ये वक्षो वक्री दिखाई देने ऑविक्ष कार देखों धिड़ाना कके द बनाद कदम कार देखों इस डिटके ज़िवन भेश्च भेश्य रूपॉ बढ़ा है नहीं सीघ्यां सो डूंगा विचार रहे देविच के पाइब एह जड़िया ने पिन-पिन तरिक्या ना लगाया हुए लगामा मात्रा ने फाल तो नहीं है गया व्याकरण चीदा महत्तव है कोई एक वचन है शबद कोई बौब चन है कोई प्लिंग है कोई स्टिती दे कॉर्ण जड़ा है गुर्बानी चीद शबद जड़िया ने यूज किते गया किते सी आरी जड़िया गिया किते आंकड जड़िया गिया लगात्ती गया तहां किते जड़ा है पलिंग है किते लिंग है सो इसकार कि जड़ा है इदे विच हेल्फ वदल शब्दाच कार देती गई है तो एदे नाल जड़ा है गुर्बानी दे अखर शुद्ध किते जासादे ने जी असी नानों ठीक तरह समझागे तहां बहुत सारे लेख का ने जड़ा है प्रोफेसरा ने इजे विच पूमी का ने बाहिया है तो प्रिंसिपल साहिव सिंह ने बहुत कम किते है आते गुर्बानी विच एना लगा मात्रा दी वर्तो दे नाल जेड़े भी व्याकरण स्थिती चेंज हों दिया होदा काफी कुछ पता लाएं ना जदो उसी गुर्बानी नू चंगी तरह समझागे तहां एक पोथी यड़ी है गिया है नने उनिवस्टी पार्ट करम दे विच शब्दार्थ पहली पोथी दे अराम तो उड़े तो खक्के सफियां विच पोमी का सिर लेग दे विच उनने गुर्बानी व्याकरण देती है जिदे विच इक पासे गुर्बानी है नाल ही जड़ा हैगा इना दे अगले सफे दे उत्ते शब्दा दे आर्थने क्योंकि सानु सारे लिखा हैगा गुर्बानी पढ़ना तरह ने बहुत ही स्टीकता नाल हौली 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 समझ के क्योंकि पहला जड़े सिगे राइटर्स उनने गुर्बानी नू पढ़न दे उते इनना टाइम नहीं लगाया नहीं नहीं समझज ता बहुत सारा गैप है ताहां करके हौली ह आप दूर किता जा रहे हैं समझन दी कोशिश जड़ी है किती जा रहे हैं आते एह अधारत प्रशनी जड़ेने अपनों गायट चीवी दित्ते घए कि शब्दार्थ पोथी जड़ी है जड़ी कि अपा गुर्बानी नू समझन लई जड़ी है यूस कार दे याई शब्द अखर जड़ी है किने कोई वी लगा मात्रा नहीं लग दी उन्हों मुकत अखर मुकत अखर केंदे ने सो एदे नल की फर्क बेंदा थोड़ा थोड़ा करके समझांगे केंदे गुर्बानी विच जीना शब्दा दे आंत ते आंकड तीक्या पन देता आंकड लगया हुए ता ए जड़े हुँदे ने सिंगुलर एक वचन हुँदे ने पर जैसी उन्कड हटा दांगे ता ओ मुकत अंत दे बन जानगे जिवे तिन नेह लगा रब सेती ता ने जड़ा है ने दे नाल इनाने की लगाता आंकड लगाता ता एथे जड़ा है ने एक वचन है सब लाली ओंकड लगाया बहु बचन ली हटा आता ता एदा जड़ा हैगा इदे विच्छ अपने ए चीज याद करने है कि जदो गुर्बानी दे विच्छ एक वचन लगया हुँदे ता ओंकड जड़ा है एथे काफी सरीया लाइना चे यूज नहीं हुँदा लेकिन जिथे बहु बचन हुएगा उत्या ओंकड हटा आता जंदा ठीके उस्तो बाच नैन देखत ए जग जाई ता एथे जग जड़ा हैगा एथे एक वचन है लेकिन अगे जब पागल करिये ता सिदा सेवन सिद पीर मागे रिद सिद ता एथे जड़ा है सिद एहे बहु बचन है तो रम अमुल दे जड़ाइब फिस्ट हैं मुल जड़ा हैँज देख एंगा एक वचन है थे ता एक वचन करता से एक वचन देदना जड़ा हैं आपने की लगासा ता too, आउकर 25 आर ओंकड हटा दिती ठीक है सो तो बाच एक एंदेने केंदे इस्तरी लिंग ना आवने जड़े उन्हाच ओंकड नहीं यूज उन्दी सो गोव मुकत हुन्दे ता इस करके ने तनमन देह सखाली ता देह जड़ा हैगा इस्तरी है ता इस करके नने कोई भी ओंकड देचे नहीं ठीक है सो तरम साल एथे वे नने ओंकड नहीं लगाई तक साल दे विच वी जड़ी है ये तक साल फेमाइन वर्ड हैगा फेमिनाइन इस्तरी लिंग है ता इस करके नने जड़ा हैगा एथे ओंकड नहीं लगाई तो एददा इननने जड़ा हैगा इस्तरी दे नाल जड़ की जड़ा होंदा है चेंजी जाने गुर्बानी विच किदर ए किदर ए कंणे दी वर्तो किती गई है इदे नल जड़ा है गुर्बानी दे विच कंणा अगर यूज कारता है के दे बहु वचनों चीज बाण जाती है जेसो चन्दा उगवे सूरज चड़े 1000 देखो चंद 21 लेकिन चंदा मतलब की हो गया के चंदा में बहुत सारे चंदा दी गाल किती है रस तो रसाबन आता पुन तो पुनाबन आता बंदन तो बंदना वाद तो वादा दास तो दासा तो अथे जड़ा है अपाने की किता हैगा के गुर्बानी देविचे किदर किदर जिथे भी कन्ना यूज़ होया इटमीज यह बोवचन बनगया इक वचन तो ठीक है तक कन्ने दी जड़ी वर्तों है बोवचन लेकिती जन दी है स्यारी ने पहुंदिया स्यारी जड़ी है प्रेपोजिशनली स्थान बाची बदाली यूजकिती है जी में उपरे अंदर देखो अपनों ये लगदा के वे फालतूच लगाती पर लौजिक गुरुआ दा इस बाणी देप जड़ी अपा हौली हौली समझ देआ तो सिहारी जड़ी है इक वचनी नाव दे अंत दे विच जड़ी है स्थान बाच की संबंद दे वजो तिखाऊं दिया है कि ऊपर मतलब स्थान दास लेने ता राही द्वारा तक केड़े संजम राही कित संजम ए जाये तो केड़े संज जड़े जाये तक कित संजम तो विशेशन दे लेही जड़ा है अपा कहा सकते है स्थान बाची स्थान बाची संबंद की लेही जड़ा है आपा सिहारे नूं यूज कारते हैं उस्तो बाच चेगा अपने को ले काल वाचक की रियाविजेशन स्थान बाचक की रियाविजेशन ठीक है तब अपने उपर पड़े है सिह उस्तो बाच चेगा स्थान बाचक स्थान बाचक दा मतलब है हर अंतर बाहर नाल है जो हो वन सो दूर पर दाने था एथे जड़ा है बाहर अते दूर दे नाल अंतर दे नाल जड़ा है इनने स्यारी यूज किती है स्थान दखान ली अंतर बाहर स्थान दखान ली जड़ा है स्यारी यूज किती है काल वाचक हुण लई ठीक है आद अंत लई था एक काल वाचक दसने के आद अते अंत तो एथे रिड़ी है कि स्यारी यूज हुन दिया जित्थे स्तान वाच की समंदग आजे ओथे रिड़ी है कि आपा स्यारी यूज करने है उस तो बाच हैगा के निश्चे वाचक पड़ नाव देविच या फिर विशेशन देविच तो जिते निश्चे वाचक एहे ओहो अपा यूज़ कार देने निश्चे वाचक ता उस देले तो एक वचन होन ता अंत वीच ओंकड होंद है जो इस तरी लिंग होवे ता अपा पिच्छे वी गल करके हैं इस तरी लिंगज आंत जड़ा है ओहो मुकत हुंद है पर वह वचन होवे ता इना देनाल जड़ा है अंत लेच हाहे दी स्यारी लग जंदी है ठीक है जिन एह लेख तीस सिर नाहीं ता तू उन्हा का ओ रहे ता एथे जड़ा हैगा अपा स्यार ईहीं अफश्चे लग तू कला जड़ा है यूज कर दे गया आफ तै वह जड़ा करना है के कर दिये हान के बियारी लग दी है बैषारी लगदी है दह से ऐख जो शीते घ्र domestic act है इक आत टरिए तसके थिखान जनाद दोंगेआ है तकते उसकी कर स्रूं या मतला बो वचनी नावादेनाल भीहार ही लागती है। उस cloves लाच ए ओंकड जड़ा है की कम करदी है ता ओंकड जड़ा है शब्दासे अंत्री aliens लगी हुन दिया यह एक वचन हुन दे ओंकड कहते लिएंदा है इसे तरह होड्ष बद प्या करें ठीक है प्या मरें सड जावें तो आंत वीच ओंकड होंदा है तो इदे विच जड़ी है किया ओंकडे काट से जिम्हें लौग निदे तो लोग प्या ठीक है तो एद्दा जड़ी है इने ओंकड इनने जड़ी है गिया हटा देती है ता द्लैंकड कि थे यूज हुँँ दिलैंकड अपगल करिये ते लेंदी पंजाबी थे किसे नाव दिनाल जदू संबंद की पदनू जेड ते दी वर्तों दिये ता जड़ा है नाव दिनाल द्लैंकड लगने द्लैंकड मतल्ब दो नीचे लाइना ता साहे लिखन ना चलनी जिन्दू नो समझाए तो देखो अथे ड़ी है गिया है नाव देना जदू संबंद की दनू ठीक है ता एथे ड़ी है इननने की लगा दिता है गा देलेंकड तो उस्तों बच्छला की दि सब्सक्राइख सुलड़ेंस नाचसरां घराग को ड़ी सांति है और मतलें डतानिकड गार दो नुण निकोंट अंद पनलेंस वे द और जिटा है दोक है तो है पढ़ करते हैं ठाए संगे साथ उपरे शाया त्यारी है यह उज करते हैं त्यारी दिधने दुलावा किते यूद ऑन दियाँ ने स्थान बाच्ची समध्धकां दाकार जनेवें दियां यह किनकी आज की दूज्य लगे जाएं तर दूज्य की zer commentable, 1 जगाते occupyं दूज्य सो धृय आंज जढाएं ता उस तो बाच जढाएं गाँ जंगि जंगी की देनाल स्विदिध्य स्तानवां चीटेई कनोड़ा किसे लगड़ है करोच करनोड़ा ज़र है स्थाना वांची समंध़ किन दा है मौहु काल झाल हम पर यूस कर दे जीव चीवह तो मौह refuse करांगे, तो मतलए स्थान समंद़ है इस गृर बाणी आका किंवेश कर दे ऒूर। बिहारी फालतूच लगाये होएं ने। अधे दो तिन जोड जिडена है contrat है नाया किते नानक लगाता है आत्छा मंस्थे· करेकर करों करे एद्धा निडै लगाये होएं फालतूच लगाये होएं लिघंफ healthनेश इफ्रण्ड रण कई मतवाइं, at स्थिती देख के जड़ी है गिया ओधे अपान लगां देयां लाग की दिखों दिया के जब लग दिखों दिया है अगर ओंकड लगाया तो इक वचन है ठीक है अगर ओंकड हडा दीता ता ओचीज बौवचन है उंकड युकत आते ओंकड मुकत ठीक हाल आते ओंकड दे नाल आते ओंकड तो बीना杞़ अ सबद दे आंटीर बीच केड़ा पलिंग होंदा ती केड़ा istryailand औंकड मुकत शबद दे आंत जिड़ा ऋंकड तो बीना सबД होएगा जिझे लगी होएगी पल drawings होग होगा तुर जीद कोई वी उंकड नहीं लगी ऑस्ति किया खोर जैंग के करना है कि यह नहीं होंडा है केये रास्टोर शा मतलब कि बहुत विचन माण जनत nurse टूंकर कसी कनना लगान 이 आओ ता गुर्बानी चकन्ना जड़ा है बहुँ बचन दखांद है तो जड़ी ओंकड हटाई जन दियेगी यहां नहीं लग दियेगी जित्थे ओंकड लगी यह पलिंग है तो एवें दे छोटे कोशन दोनों आजन दियें उस तो बाचेगा के बिहारी केड़ा कम कर दिये तो बिहारी जड़ी है और बचनी नावा दा कम कर दिये जित्थे जड़ा है बचन यूज कर दे ओंकड दिये बिहारी लग दिये पैरी वावा पैरी राजाों पैंगराओ है खुलेंगर्याओ औंकट में और दोय फ़ने रियरा आप नगाँव आदके मतलब है स्यारी दिष्यारी वर्टों जिते हुंटे युज हुंदा है थीक है तो देखो जिए में और आधा पाया हुए तो स्यारी दिषा आते की पाता आपने लाँपाती है अधा ये युज हुंदा। गुरुबाणी दे शब्दा दे विच दुलाईया था दुलावा था की पाव है स्थानवाच की समंद्ध की कारज जड़ेने उसानू दाज देने मतलब है के नहीं आशकी दुलावा लाग दी आ तक जणगी उसान वाची जड़ेने समंदक सुच के ओँने मुहूल लागा है ता मतलब मुह तो घीक है एह अपानू जड़ेनेगा तो ॏफ जीव। जीबों ता एद्दा निड़ाएगा सानू को नोड़ा एचीज दर सोंद है सो एसी आज ता वीडियो मिलते हैं आपने हमें वीडियो जेनाल ता नमाद